आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं Partnership Form Of Business के बारे में हमने अलड़ेडी Sole Proprietor ETF Form Of Business कवर कर लिए है Partnership आज के जो हम स्टार्ट करने वाले हैं सेशन उसमें हम लोग उसका मीनिंग merits और demerits सिर्फ यह तीन चीजने डिसकस करेंगी next lecture में इसके आगे continue करेंगे तो सबसे पहले partnership होता कि partnership is an agreement between two or more person to carry on a lawful business carried on by all or anyone acting for all and to share the profit or loss in an agreed manner तो यह जो definition है इसके key points highlight करते हैं पर तो सबसे पहले यह एक agreement है मतलब लोग agree करने चीह है कि हमें साथ में कोई चीज करनी है तभी यह हो सकता है तो there should be an agreement agreement भी कितने लोगों के बीच में there should be two or more minimum दो और उससे जादा लोग आगे जब अगला session पढ़ेंगे तब मैं limit भी बताऊना कि जादा से जादा कितने partner हो सकते हैं but I hope यह दो point clear है कि एक agreement होना चीह दो या दो से जादा लोगों के बीच में होना चीह और यह agreement किस से related होना चीह agreement related होना चीह lawful business से किस से related होना चीह lawful business मान लीजिए दो दोस्तों ने सोचा हम साथ में मिलके गाड़ियां चुराएंगे और जो profit आएगा वो आपस में मांट लेंगे तो क्या यह partnership है obviously not क्योंकि definition कहती है business lawful होना चीह illegal business partnership नहीं हो सकता number two lawful के साथ साथ business भी होना चीह मान लेजिए आपने सोचा charity के काम के लिए तीन या चार लोगों ने मिलके सोचा कुछ चालू करते हैं वो भी partnership में नहीं हो सकता क्यों क्योंकि partnership में business होना ज़रूरी है तो हम कहा तक पहुँचे है हमने agreement कवर कर लिया दो या दो से ज़ादा लोग होने चीह lawful होना चीह business होना चीह and it can be carried on by all or anyone acting for all मतलब partnership में सब साथ में भी मिलके काम कर सकते हैं या कई बार role बाटावा भी हो सकते है मान लीजे मैं marketing देख रहा हूं कोई दूसरा बंदा sales देख रहा है कोई तीसरा बंदा operations देख रहा है तो अगर मान लीजे मैंने marketing में कोई decision लिया तो वो पूरी firm के लिए applicable होगा मान लीजे मैं marketing के लिए कहीं से 5 लाक रुपए ले के आया और marketing में invest कर दिये तो वो अब बाकी partners की भी liability है तो या को हम साथ मिल के सारे काम करें या कोई एक भी काम कर रहा है तो वो भी सब को bind कर लेगा तो मैंने कहा चौथा point भी cover हो गया carried on by all और anyone acting for all and finally जो भी profits वोगे राएंगे जो भी हमारा agreed ratio उसमें हो क्या होगा distribute हो जाएगा बढ़ जाएगा so guys हमने meaning partnership का बहुत अच्छे से cover कर लिया अब हम आते हैं merits पे और demerits पे तो partnership form of business क्यों करना चाहिए सबसे पहले partnership बहुत easy है start करना और बंद करना भी बहुत असान है तो सबसे पहले ease of formation and closer आपको partnership में registration compulsory भी नहीं है आप चाहो तो करवाओ अगर आपको लगता है जरुत नहीं है तो आप रहने दीजिए तो ये बनाना बहुत असान है बंद करना भी बहुत असान है उसके बाद next balanced decision making क्योंकि partnership में आप बहुत लोगों के साथ मिलके काम कर रहे हो तो बढ़ा आसान हो जाता है balanced view रहता है सबसे discussion करके आप एक final conclusion पर पहुंचते हो तो decision making क्या होती है balanced रहती है उसके बाद में next है more funds sole proprietor में अकेला आदमी दंदा कर रहा है business कर रहा है funds क्या होंगे limited होंगे वहीं अगर partnership में कर रहे हो तो बहुत सारे लोगों के पास जो fund है वो मिलके आप एक business start कर रहे हो तो इसलिए funds क्या होंगे इसमें जादा होंगे next is sharing of risk जब अकेले business करते हो तो profits जो भी होंगे वो तो ठीक है but मान लोगर losses हो गए तो वो आपको अकेले बियर करने है but partnership में अगर losses होए तो वो सब में बट जाएंगे तो risk क्या हो जाती है आपस में share हो जाती है next is secrecy partnership को अपने जो भी books of accounts है जो भी उनके business में हो रहा है कहीं disclose करने की या publish करने की ज़रुत नहीं है जिसे company के case में आपको publish करना पड़ता है कोई भी 100 रुपे का payment देके 500 रुपे का payment देके आपके पूरे financial statements go through कर सकता है बट partnership में ऐसा possible नहीं है तो secrecy क्या रहती है maintain रहती है अब start करते हैं guys हम demerits के partnership के नुकसान क्या है अगर आप इस form of business में आ रहे हो तो आपको क्या कैसमे limitations देखने को मिलेगी सबसे पहले number one is unlimited liability partners की unlimited liability होती है मतलब अगर मान लो उनका जो भी share of loss है वो अगर आता है तो उनके personal assets भी बेचे जा सकते है और एक और important point मान लेजिए कोई दूसरा partner भी अगर bankrupt हो जाता है तो उसके जो losses हैं वो भी remaining partners को bear करने पड़ेंगे तो यहाँ पे unlimited liability होती है number two limited resources अब limited resource कैसे हो गए definitely sole proprietorship से तो जादा resource है बट company वगेरा से compare करोगे जो थोड़े से बड़े structure है उनके comparison में आज भी क्या है resources limited है क्योंकि जादा से जादा पचास partner हो सकते है तो resource तो क्या है limited है company में public company जो है उसमें unlimited members हो सकते है तो यहाँ पे limited resources आपके पास रहेंगे next is possibility of conflicts ऐसा हो सकता है कि partners जब कुछ discussion कर रहे हो तो या तो मान लीजिये सब agree कर रहे है तो कोई tension नहीं है बट एक partner का X opinion है दूसरे partner का Y opinion है तो कई बार क्या होता है कि opinion में हर एक की राय different होने की वज़े से कई बार decision making थोड़ी सी delay भी हो सकती है conflicts भी हो सकते है next is lack of continuity मान लीजिये partnership में कोई partner की death हो जाती है कोई partner चला जाता है bankrupt हो जाता है lunatic मतलब थोड़ा पागल हो जाता है तो उस cases में क्या होता है partnership का business बंद हो जाता है तो ये भी एक problem है कि किसी एक partner के जाने की वज़े से इतने सारे cases जो बता है उनमें से एक भी कुछ हो गया तो partnership business क्या हो जाता है बंद हो जाता है तो continuity का issue है next is lack of public confidence कि जो public है उनका confidence कम रहता है क्योंकि data बगेरा publish होता नहीं internal रहता है तो लोगों का partnership पे ज़्यादा confidence आ नहीं पाता है आज का जो session था हमने इसमें तीन चीज़ें cover करी हमने सबसे पहले partnership का meaning cover किया उसके क्या merits है फ्राइदे है and finally उसके क्या limitation है अगले session में हम लोग type of partnership cover करेंगे और थोड़ा बहुत registration के regarding इसमें बात करेंगे till then take care बाबाई करेंगे